हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं sarabjit आज आपके साथ pant palazo के बॉटम का एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपका कपड़ा बिल्कुल सिंपल सा है और मैचिंग में है और आप इसे बनाना चाहते हैं तो ये बहुत ही सुंदर लगेगा आपके palazo पे। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और यहाँ पे हम इसे बनाना शुरू करते हैं। मैंने ये pant palazo की कटिंग कर ली है, यहाँ पे मैंने इसको सिल लिया है। ये नीचे का हिस्सा है हमारा और इसको फोल्ड भी मैंने नीचे से कर लिया है। फोल्ड करने के बाद यहाँ पे देखिए ये मेरे पास lace है और यहाँ पे एक पट्टी है। इस पट्टी की जो चौड़ाई है वो हमारी डेढ़ इंच है। ये जो पट्टी है मैंने palazo के पौंचे के हिसाब से लंबी ले ली है। यहाँ पे palazo को आपने फोल्ड कर लेना है और कपड़े के नीचे मैंने फ्यूज पेपर लगा लिया है। ये जो पट्टी है इसके नीचे फ्यूज पेपर लगाया है और यहाँ पे हमने ये डोरियाँ कट कर ली हैं। तो डोरियाँ कितने इंच की कट की हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे हमने ये Dori बना के रखी हुई है। Dori कैसे बनाते हैं इसका वीडियो ऑलरेडी मेरे पेज पे है। तो यहाँ पे तीन इंच की Dori हम कट कर लेंगे। तीन से पौने तीन इंच की Dori आप कट कर लीजिए। इस तरह खूब सारी डोरियाँ आपने काट कर रख लेनी है और डिज़ाइन को फिर बनाना शुरू करते हैं। क्योंकि सारा सामान रेडी होगा तो फटाफट से ये वाला डिज़ाइन हमारा बन जाएगा। तो इस तरह मैंने सारी कटिंग कर ली है। तो देखिए मैंने बहुत सारी डोरियाँ काटी हैं। तो चलिए डिज़ाइन को हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे क्या करते हैं, ये जो पट्टी ली है हमने इसके ऊपर मार्किंग करेंगे। मार्किंग का आपको हिसाब बता देती हूँ। साइड से एक इंच छोड़ देते हैं। छोड़ने के बाद डेढ़ इंच पे हम निशान लगाते हैं। सारे निशान हमारे डेढ़ डेढ़ इंच के ऊपर लगेंगे। साइड से हमने एक इंच कपड़ा छोड़ना है, वो इसलिए कि हमारी यहाँ पे सिलाई लगेगी। तो यहाँ पे हमने डेढ़ डेढ़ इंच के निशान लगा लिए हैं। ये जो एक इंच का निशान हमने शुरू में लगाया था वहाँ पे एक Dori रखते हैं। पहली Dori हमने एक इंच के निशान पे रखी है, फिर अगली Dori हम डेढ़ इंच के सेंटर में रखेंगे। ये जो डेढ़ इंच का निशान लगाया है यानी कि पौने इंच पे ये Dori अगले वाली आएगी। डेढ़ इंच के बिल्कुल सेंटर में हमने इस पट्टी को, इस Dori को रखना है। और ये जो अब Dori हमने पहले लगाई थी इसको हम डेढ़ इंच वाले निशान से मिला देते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको घुमा के अगले वाले निशान पे मिला देना है इस तरह। और यहाँ पे एक Dori और लगा लेंगे। देखिए जब हम इसे इस तरह रख रहे हैं तो इसके साथ हमने एक Dori और लगा लेनी है। यहाँ पे डबल Dori हो जाएगी। इसको सिल लेते हैं पहले, थोड़ा सा एक टांका लगा लेते हैं। और ये जो हमने सेकंड नंबर पे Dori लगाई है, अब ये जो सेकंड वाली है इसको हम डेढ़ के सेंटर में लगा लेंगे। यहाँ पे डेढ़ इंच के सेंटर में लगा लेते हैं और इसके साथ भी एक Dori और लगा लेंगे। हर बार अब हमारी Dori डबल होती जाएगी और आगे के हिस्से में घूमती जाएगी। इसको आप सुई से इस तरह सेट करते हुए सिलाई लगाइए और एक Dori इसके साथ और रख लेते हैं। इसी तरह एक निशान हमारा डेढ़ वाला है जो वहाँ पे सिलेंगे, एक डेढ़ के सेंटर में सिलेंगे। तो यहाँ पे ये घूमते हुए ये कर्व सा बनता रहेगा इन डोरियों का और यहाँ पे ओवरलैप होती रहेंगी, एक दूसरे के ऊपर आती रहेंगी ये। ये देखिए मैं आपको बिल्कुल क्लोज करके दिखाती हूँ। यहाँ पे बिल्कुल दो पट्टियाँ लगाएंगे। दो डोरियाँ लगाने के बाद ये जो पिछली वाली है वो अगले वाले निशान पे आ जाएगी इस तरह। इसको भी डबल कर देंगे। ऐसे ही हमने जब घुमाना है तो Dori को डबल कर देना है और फिर उसके बाद दूसरे वाला हिस्सा घूम के आएगा, फिर इसको डबल कर देंगे। इसी तरह हमने ये सारी पट्टी अपनी रेडी कर लेनी है। सारी पट्टी पे हम यही वाला डिज़ाइन बना लेंगे और ये बनाना बहुत ज़्यादा आसान है।
तो लीजिए, ये सारी पट्टी हमारी बनकर तैयार हो गई है। इस तरह ये सारा डिज़ाइन आ जाएगा। अभी क्या करते हैं, इसको हम पौंचे के ऊपर जोड़ते हैं। पौंचे को मैंने पहले ही फोल्ड कर लिया है। यहाँ पे जो palazo की लंबाई है बिल्कुल ज़्यादा नहीं लेनी है, नॉर्मल palazo की आपने stitching कर लेनी है। अब हम क्या करते हैं, इसे इस तरह अंदर की तरफ फोल्ड करते हैं। इसे इस तरह अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है और बिल्कुल किनारे के ऊपर रख लेना है। किनारे के साइड में आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए इसको रखेंगे और इस तरह इसको सिल लेंगे। इसको हमने बिल्कुल एक पॉइंट पे सिलना है, बिल्कुल किनारे पे, जैसे सिलाई के नीचे का जो palazo का कपड़ा है वो बिल्कुल दिखना नहीं चाहिए। देखिए इस तरह बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा रही हूँ। पौंचे का जो नीचे का कपड़ा है और ये पट्टी है बिल्कुल आपस में मैच होने चाहिए। यहाँ पे डोरियों को आपने अच्छी तरह बाहर की तरफ निकाल लेना है। यहाँ पे आप ट्रायंगल्स वाला डिज़ाइन भी बना सकते हैं। मैं सारे डिज़ाइन आपके साथ palazo pant के शेयर करूँगी, आप इसी तरह देखते रहिएगा और बने रहिएगा। मैं हर रोज़ एक वीडियो डालती हूँ, तो आप पेज को हमेशा वॉच कीजिएगा। तो लीजिए यहाँ पे इसको पहले सीधा सिल लेते हैं बिल्कुल, और डोरियों को आपने सेट करके रखना है। डोरियाँ बिल्कुल शेप में होनी चाहिए, गोलाई में होनी चाहिए। ये लीजिए, ये सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हमने ऊपर की तरफ थोड़ा सा और क्रिएटिविटी करनी है। अगर हम इसे बिल्कुल सीधा सिल देंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन इसके ऊपर lace लगाते हैं। तो इसको हमने कपड़े को अंदर की तरफ थोड़ा सा फोल्ड करना है और यहाँ पे मैंने ये नेट की lace ली है। ये जो नेट की lace है इजीली मार्केट से मिल जाती है और लगी हुई बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। इस कपड़े को हम दो पॉइंट अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके आप प्रेस भी कर सकते हो, एक बार सेट कर लीजिए। जो बिगनर्स है वो ज़्यादा काम प्रेस से किया करें, क्योंकि कपड़े को पहले सेट कर लिया करें, उसके बाद लगाना शुरू करें। lace को हम आधा दो पॉइंट अंदर की तरफ रखते हुए सिल लेंगे। इस तरह मैंने lace को दो पॉइंट अंदर की तरफ रख लिया है इसके कपड़े के नीचे और इसको सिलना मैं शुरू कर लेती हूँ। अब यहाँ पे इसे इसी तरह जितना मार्जिन हमने शुरू में दिया है उतना मार्जिन देते हुए हम इसे कंप्लीट कर लेंगे इसकी सिलाई को। तो लीजिए, lace हमारी यहाँ पे अटैच हो गई है। इसको यहाँ पे कट कर देते हैं। अगर आपकी lace चौड़ी है तो आप ऊपर भी एक सिलाई लगा सकते हैं। तो लीजिए, ये palazo pant का ये हमारा डिज़ाइन बनकर रेडी हो गया है। इसको हाफ में कीजिए और ये सिलाई लगा दीजिए। सिलाई लगाने के बाद आपका जो बॉटम का डिज़ाइन है ऐसा दिखेगा और पहना हुआ ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। आप एक बार बनाकर देखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ज़्यादा नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए। वहाँ पे बहुत सारे डिज़ाइन ऐसे हैं जो आपको बहुत पसंद आएंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।